आमतौर पर कालबेलिया समुदाय के लोग समाज से कटे कटे रहते हैं और इनके अस्थायी निवास, जिन्हें डेरा कहा जाता है, अक्सर गांवों के बाहरी हिस्सों में बसे होते हैं। कालबेलिया अपने डेरा को एक वृत्ताकार पथ पर बने गांव में बारी बारी से लगाते हैं। पीढ़ियों से चले आ रहे इस क्रम के कारण इन्हें स्थानीय वनस्पति और जीव जंतुओं की अच्छी खासी जानकारी हो जाती है। इसी ज्ञान के आधार पर ये कई बार व्याधियों के आयुर्वेदिक उपचार के भी जानकार हो जाते हैं, जो इनकी आमदनी का एक और वैकल्पिक जरिया हो जाता है। नमस्कार, मेरा नाम विनोद यादव है और आप देखना शुरू कर चुके हो आपका अपना Saral history यूट्यूब चैनल, जहां आपको आपके इतिहास से रूबरू कराया जाता है। दोस्तों, अगर आप पहली बार हमारे चैनल पर आए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करें, क्योंकि यहाँ आपको इतिहास और उससे जुड़ी रोचक जानकारियों वाले वीडियो देखने को मिलेंगे। कालबेलिया नाम दो शब्दों से मिलकर बना है, काल और बेलिया। काल अर्थात स्वयं महाकाल और बेलिया अर्थात उसका बैल। कालबेलिया जोगीनाथ संप्रदाय के अंतर्गत आता है और कालबेलिया एक हिंदू धार्मिक समाज है। कालबेलिया समाज के संस्थापक जालंधरनाथ के शिष्य मढीपति श्री कानिफनाथ महाराज उर्फ प्रबुद्ध नारायण जी हैं। कालबेलिया समाज के लोग विषैले सांपों से भी नहीं डरते हैं, उन्हें बीन बजाकर अपने हाथों में पकड़ लेते हैं और लोगों की सांपों से रक्षा करते हैं। कालबेलिया एक निडर जाति है। इसके अंतर्गत पंवार, बामणिया, चौहान, सोलंकी, सिंघानिया, देराड़, राठौड़, देवड़ा, भाटी, दैया, जोया आदि प्रमुख गोत्र आते हैं। यह समाज अपना आराध्य भगवान भोलेनाथ को मानता है। इस समाज के लोग व्यक्ति को मरने के बाद समाधि दे देते हैं, जिसे समाज में मिट्टी के हवाले करना कहा जाता है, और उस पर मंदिर बनाकर शिवलिंग तथा बैल चढ़ा देते हैं। फिर उन पूर्वजों की पूजा की जाती है। पौराणिक काल में कालबेलिया जोगी पूरे संसार का भ्रमण करते थे, इसलिए कहा जाता है बहता पानी रमता जोगी अच्छा लगता है। माना जाता है कि इस वंश ने कभी किसी की गुलामी नहीं सही। इस वंश के लोग विषैले सांप बिच्छुओं का झाड़ा देकर मंत्र उपचार किया करते थे। इस समाज के रीति रिवाज अद्भुत हैं। कालबेलिया नृत्य इस समाज की शान है। कालबेलिया नृत्य राजस्थान का एक भावमय लोक नृत्य है। यह जनजाति खास तौर पर इसी नृत्य के लिए जानी जाती है और यह उनकी संस्कृति का एक अभिन्न अंग भी है। आनंद और उत्सव के सभी अवसरों पर इस जनजाति के सभी स्त्री और पुरुष इसे प्रस्तुत करते हैं। प्राचीन युग में यह जनजाति एक जगह से दूसरी जगह घुमंतु जीवन व्यतीत करती थी। इनका पारंपरिक व्यवसाय सांप पकड़ना, सांप के विष का व्यापार और सर्पदंश का उपचार करना है। इसी कारण इस लोक नृत्य का स्वरूप और इसको प्रस्तुत करने वाले कलाकारों के परिधान में सांपों से जुड़ी चीजें झलकती हैं। इन्हें सपेरा, सपेला, जोगी या जागी भी कहा जाता है। यह अपनी उत्पत्ति को गुरु गोरखनाथ के बारहवीं सदी के शिष्य कलिम्प्र से जोड़कर मानते हैं।
कालबेलिया जाति की सर्वाधिक आबादी राजस्थान के पाली जिले में है और इसके बाद क्रमशः अजमेर, चित्तौड़गढ़ और उदयपुर, जैसलमेर, बाड़मेर, जोधपुर, बीकानेर का स्थान आता है। ये एक खाना बदोश जीवन बिताते हैं और इन्हें अनुसूचित जनजाति का दर्जा प्राप्त है। परंपरागत रूप से कालबेलिया पुरुष बेंत से बनी टोकरी में सांप को बंद कर घर घर घूमते थे और उनकी महिलाएं नाच गाकर मांगती थी। यह नाग सांप का बहुत आदर करते हैं और उनकी हत्या को निषिद्ध मानते हैं और बताते हैं कि गांव में अगर किसी घर में नाग सांप निकलता है तो कालबेलिया को बुलाया जाता है और वे बिना उसे मारे पकड़ कर ले जाते हैं। उन्नीस सौ बहत्तर के वन्य जीव संरक्षण अधिनियम के पारित होने के बाद से कालबेलिया सांप पकड़ने के अपने परंपरागत पेशे से वंचित हो गए। वर्तमान में कला प्रदर्शन उनकी आमदनी का प्रमुख साधन हो गया है और उन्हें इसके लिए राष्ट्रीय और अंतर्राष्ट्रीय स्तर पर ख्याति भी मिल रही है। फिर भी इनके प्रदर्शन के अवसर अत्यंत सीमित हैं और समुदाय के सभी सदस्य इसमें शामिल नहीं हो सकते हैं। अतः इनकी आबादी का एक बड़ा भाग खेतों में काम करके और पशुपालन द्वारा आजीविका कमाता है। हाँ तो दोस्तों, कैसा लगा आपको ये वीडियो हमें कमेंट ज़रूर करना और एक बार फिर से आपसे निवेदन है कि वीडियो को लाइक शेयर करने के साथ ही चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। वीडियो देखने के लिए आपका धन्यवाद।